अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू अल्लाह के नाम से जो हमें सत्तर माओं से ज़्यादा प्यार करता है। रमज़ान शरीफ आने वाले हैं तो हमको तो रमज़ान शरीफ के लिए तरह तरह की रेसिपी चाहिए। अफ्तार के लिए और सहरी के लिए बहुत सारी रेसिपी हमको चाहिए होती है। तो आज आपके लिए बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही मज़े की रेसिपी लेके आई हूँ। पालक और पनीर से बनी ये रेसिपी आपको यकीनन हैरान कर देगी और आपके अफ्तार पार्टी में या अफ्तार में चार चांद लगा देगी। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। बहुत ही यूनिक और बहुत ही अलग अंदाज़ की रेसिपी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक ज़रूर कर दिया करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो सबसे पहले देखिए हमने उबले हुए आलूओं को इस तरीके से ग्रेट करके ले लिया है। अगर आप चाहें तो गरम-गरम आलूओं को मैश भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने 500 ग्राम आलू लिया है। टेस्ट के हिसाब से नमक शामिल करेंगे और एक चम्मच यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च मैंने शामिल की है। अपने टेस्ट के हिसाब से आप भी शामिल कर लें। और इसके बाद इसमें हम शामिल करेंगे एक चम्मच गरम मसाले का पाउडर और एक ही चम्मच हम यहाँ पे चाट मसाले का पाउडर शामिल कर रहे हैं। आधा चम्मच हम यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे काला नमक शामिल करेंगे। एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम यहाँ पे शामिल करेंगे। सभी चीज़ों को शामिल करके हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करके एक बार हमने नमक इसका ज़रूर चेक कर लेना है। नमक अगर कम हो तो हम यहाँ पे बढ़ा भी सकते हैं। तो अच्छे से देखिए यहाँ पे हमने मिक्स कर दिया है और फिर इसके बाद हम नमक चेक कर रहे हैं। नमक माशाल्लाह यहाँ पे बिल्कुल बराबर है तो हम इसे साइड पे रख देते हैं। अब चलिए हम एक घोल बनाते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने चने का बेसन लिया है और इसके बाद इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर भी शामिल कर रही हूँ। आधा कप मैंने यहाँ पे बेसन लिया है और यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर शामिल किया है। अच्छे से छान लेंगे और फिर इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। नमक यहाँ पे मैंने टेस्ट के हिसाब से शामिल कर दिया, आधा चम्मच से थोड़ा कम। और यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर एक चौथाई चाय का चम्मच, ज़ीरा पाउडर भी हमने यहाँ पे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम शामिल किया है और आधा चम्मच यहाँ पे हम लाल मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे। और इसके बाद इसमें हम हल्दी पाउडर शामिल करेंगे एक चौथाई चाय का चम्मच। आधा चम्मच यहाँ पे हम चाट मसाले का पाउडर शामिल कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए हमने आधा ही चम्मच अजवाइन ली हुई है और इसे इस तरीके से हथेली पे थोड़ा सा मसल के शामिल कर देंगे। सभी चीज़ें शामिल करने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे अच्छा सा एक घोल बना लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी घोल नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए। मीडियम सा एक घोल हम यहाँ पे तैयार करके रख लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके का, अगर थोड़ा सा थिक लग रहा हो तो थोड़ा सा पानी डाल के आप इसे पतला भी कर सकते हैं।
तो चलिए अब हम इसे भी साइड पे रखते हैं और यहाँ पे देखिए मैंने 200 ग्राम पनीर ली हुई है और इसे इस तरीके से फिंगर में कट कर लूँगी। तो देखिए इसी तरीके से हम अपनी सभी पनीर को तैयार करके रख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पनीर को कट कर लिया है और पनीर के ऊपर थोड़ा सा मैं यहाँ पे चाट मसाले का पाउडर छिड़क रही हूँ और थोड़ा सा यहाँ पे मैं लाल मिर्च का पाउडर छिड़कूंगी और थोड़ा सा ही यहाँ पे नमक भी हम इस पर थोड़ा सा छिड़क देंगे ताकि पनीर थोड़ी हमारी टेस्टी हो जाए। हम इसको जब स्टफ़ करें तो बिल्कुल भी एकदम फीकी फीकी सी ना लगे। यहाँ पे देखिए आलू जो मैंने तैयार करके रखा था उसे इस तरीके से हाथ पे लूँगी। देखिए इस तरीके से हमने ले लेना है और इसको इस तरीके से बीच में हम थोड़ा सा जगह बना देंगे ताकि यहाँ पे हम अपनी पनीर को रख सकें। और इस तरीके से देखिए हमने बीच में पनीर को रख दिया है और अच्छे से हम इसे इस तरीके से बंद कर देंगे, पनीर बिल्कुल अंदर हो जाए और आलूओं का हमारा रोल ऊपर तैयार हो जाए। तो देखिए इस तरीके से हमने तैयार कर लेना है और फिर हम इस तरीके से घुमा के इसे रोल की शक्ल देंगे। तो इस तरीके से देखिए 10 से 12 रोल हम तैयार करके रख लेंगे और इसे साइड पे रखेंगे। अभी हम इसे बहुत खूबसूरत सी कोटिंग करेंगे। तो हम इसे साइड पे रख लेते हैं और इसकी कोटिंग की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए पालक के पत्तों को मैंने कट कर लिया है, डंडियों को हटा के पालक के पत्तों को कट कर लिया है और मैंने इसको कट करने से पहले ही धुल के अच्छे तरीके से सुखा लिया था। तो देखिए इस तरीके से पत्ते को कट करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे मैदा और कॉर्नफ्लोर। इसमें अच्छे से हमने मिला के अच्छे से मिक्स कर देना है, पूरे पालक के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए इतना हमने शामिल करना है। और नमक हम यहाँ पे बिल्कुल नहीं डालेंगे वरना पालक पानी छोड़ देगी और बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, हम कोट नहीं कर पाएंगे। तो देखिए हम यहाँ पे अच्छे से सब मिक्स करके रख लेंगे। तो इसको भी हम साइड पे रखते हैं और अपना दूसरा वाला नाश्ता बना लेते हैं। बिल्कुल एक ही आलू के मिक्सचर और पनीर से हम बहुत ही खूबसूरत सा दो नाश्ता बनाने वाले हैं। यहाँ पे देखिए कुछ पालक के पत्तों को सेम साइज़ के मैंने 10 से 12 पत्तों को निकाल लिया था और अब उसके ऊपर देखिए इस तरीके से हम आलूओं को अपने इस तरीके से फैला लेंगे। पालक के पत्तों के ऊपर हमने आलूओं को इस तरीके से फैला लेना है और उसके बाद इसके ऊपर हम पनीर रखेंगे और रख के हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो देखिए हम थोड़ा सा टाइट हाथों से इस तरीके से अच्छे से फोल्ड करेंगे और फिर आलूओं के साथ बहुत ही अच्छे से ये चिपक जाएगा, बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो आपने इस तरीके से देखिए घुमा के अच्छे से सेट कर देना है और इसी तरीके से हम अपना सभी रोल तैयार कर लेंगे जितना हमको बनाना होगा। अफ्तार पार्टी के लिए बहुत ही बेस्ट रेसिपी है, आप बनाइएगा, यकीनन आपकी बहुत ही तारीफ़ होगी। बहुत ही टेस्टी लगेगा, खाने में टेस्टी भी है, देखने में खूबसूरत भी है। तो आपने इसे ज़रूर ट्राई करना है। वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक कर दिया करें। इसे भी साइड पे रखते हैं। अब अपने पहले वाले रोल को तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए दो चम्मच मैदा लेके मैंने पानी डाल के अच्छा सा घोल बना लिया है, बिल्कुल पतला सा। और यहाँ पे देखिए पालक भी जो मैंने तैयार करके रखी थी, अब हम अपने पहले वाले रोल की तैयारी बिल्कुल मुकम्मल कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने आलू के रोल को इसमें डिप किया है और फिर इसके बाद इसे पालक पे रखेंगे और हम इसे अच्छे से कोट करेंगे।
यहाँ पे आप चाहें तो पालक की कोटिंग कर सकती हैं या फिर बहुत ही क्रिस्पी सा आपको रिजल्ट चाहिए तो आप समोसे की पट्टियों को भी बिल्कुल बारीक बारीक कट करके यहाँ पे उसका भी रोल बना सकते हैं। जिस तरीके से हम चिकन वगैरह पे कोट करते हैं ना, वैसे ही इंशाअल्लाह ताला बहुत ही जल्द आप लोगों से वो रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो देखिए इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से दबा के हमने बहुत ही अच्छे से सेट कर लेना है। सभी रोल को हम अपने सेट कर लेंगे। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है और जब हम फ्राई करेंगे तो बिल्कुल ग्रीन ग्रीन सा पालक का कलर बहुत ही खूबसूरत सा निखर के आता है और बहुत ही अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए अब फ्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और जैसे ही तेल गर्म होता है पालक के पत्तों वाले रोल को हम बेसन में, जो हमने बेसन का घोल बना के रखा है उसमें डिप करके इसमें शामिल करेंगे। देखिए इस तरीके से हमने रोल को बेसन में डिप करना है और हम इसे फ्राई करेंगे। तो बिल्कुल एक ही देखिए आलूओं के मिक्सचर से हम बिल्कुल दो तरीके का टेस्ट बना पाएंगे। बेसन में जो हमने फ्लेवर डाला है उससे बिल्कुल बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। बहुत ही यूनिक सी आपकी रेसिपी बनेगी, देखने में भी खूबसूरत लगेगी और खाने में तो लाजवाब है ही। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए कितनी खूबसूरती के साथ तैयार हो रहा है आपका रोल। तो देखिए इस तरीके से एक तरफ से थोड़ा सा सख्त हो जाएगा तो हमने साइडों को चेंज कर देना है और बहुत ही अच्छे से उलट पलट करते हुए इसे हम बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी और गोल्डन सा इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके का तैयार हो गया है तो हम निकाल रहे हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। और हम फिर से तेल को थोड़ा सा गर्म करेंगे और बहुत ही गरम गरम तेल में हमने अपने इस वाले रोल को भी फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा एहतियात से डालिएगा, पालक में अगर ज़रा सा भी पानी रहेगा तो छिटकेगा। तो जितना आसानी से आ जाएगा आपने इसमें शामिल कर देना है। और देखिए माशाल्लाह कलर देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है, तेल में डालते ही जैसे कलर और खिल के आ रहा है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए एक तरफ से अच्छे से सीखने के बाद हम इसे साइडों को चेंज कर देंगे और लगभग तीन से चार मिनट तक हमने हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। आँच को हम लो नहीं करेंगे, हम आँच को तेज़ ही रख के इसे फ्राई करेंगे। बस तीन से चार मिनट में हमारी रेसिपी तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से आप फ्राई कर लें और जब अच्छा सा कलर आ जाए तो फिर आपने इसे निकाल लेना है और इसी तरीके से अपनी सभी रेसिपी को आप तैयार कर लें। तो देखिए एक ही मेहनत में कितनी खूबसूरत सी रेसिपी तैयार हो गई है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक भी लाजमी दिया करें। आपका फीडबैक और आपका कमेंट करना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। आपके कमेंट करने से हमें बहुत हौसला मिलता है। तो देखिए दूसरा बैच भी हमने डाल दिया है और अगर आपका बैटर कुछ थोड़ा बहुत बच जाए, पालक वगैरह बच जाए, तो आप उसमें थोड़ी सी प्याज शामिल करके उसकी पकौड़ी भी बना सकते हैं। कोई भी चीज़ को वेस्ट ना किया करें। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल अच्छी सी खूबसूरत सी हमारी रेसिपी तैयार हो गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी दिल से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों के रिज़्क़ में, उम्र में, ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए। रमज़ान शरीफ की रहमतें और बरकतें सबको हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी किसी टेस्टी और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।